दोस्तों Shopees के नाम पर जो है इतना ज़्यादा स्कैम चल रहा है, इसकी वजह से मैं आज इस वीडियो को फिर से शूट कर रहा हूँ। फिर से शूट करने का मेरा मतलब है दोस्तों कि ऑलरेडी मैं वीडियोस जो है Shopees के ऊपर बना चुका हूँ, लेकिन भाई इतने ज़्यादा लोगों के मुझे डीएम आने लगे Instagram पर कि मुझे ऐसा लगा कि भाई फिर से जो है मुझे बात करनी चाहिए इस टॉपिक पर। आखिर लोग यार सुधर क्यों नहीं रहे हैं, क्यों नहीं इन्वेस्ट करना बंद कर रहे हैं? भाई part time job के नाम पर जो है आप लोग अपने पैसे, खुद के पैसे, खुद के कमाए हुए पैसे आपने सेव कर रखा हो, किसी भी तरीके से आप अपने पैसे जो है अपने हाथों से बर्बाद कर रहे हो और इसका लास्ट में कोई उपाय आपके पास नहीं बचेगा, आपके पैसे चले जाएंगे और उसको वापस पाने में भाई आपको न जाने क्या क्या चक्कर लगाना पड़ेगा, कहाँ कहाँ चक्कर लगाना पड़ेगा, लेकिन पैसे मिलने का कोई भी गारंटी नहीं है, चाहे वो पैसे आपके पाँच दस हज़ार हो या लाख दस लाख हो। दोस्तों जब आप Shopees को ज्वाइन करते हो तो वहाँ पर वो बंदे आपसे कहते हैं कि भाई आपको जो है मर्चेंट्स के लिए ऑर्डर पिक करना है और जैसे ही आप ऑर्डर करोगे आपको जो है थर्टी परसेंट कमीशन मिलेगा हर एक ऑर्डर पर। और स्टार्टिंग में ऐसा होता भी है, जब तक आप सौ, दो सौ, पाँच सौ और हज़ार रुपये तक का ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको थर्टी परसेंट कमीशन उसमें जुड़ कर मिलता है। और इससे दो फ़ायदे होते हैं एक्चुअली में। पहला तो आपकी बैंकिंग डिटेल्स जो है उन लोगों के पास पहुंच जाती है और दूसरा फ़ायदा ये कि वो लोग जो है आपका विश्वास जीत लेते हैं। जैसे ही आपको सौ, दो सौ, पाँच सौ वाला ट्रांजैक्शन हो जाता है तो आप सोचते हैं भाई सच में जो है मैं part time job कर रहा हूँ और मुझे सच में जो है पैसे मिल रहे हैं। और ऐसे में आप बिना कुछ सोचे समझे next task again next task करने लगते हो। इन लोगों से अगर आप बात करोगे तो ये लोग भी आपको यही कहेंगे कि सर ये जो है ऑटोमेटिक जनरेट होता है ऑर्डर्स और आपको कंप्लीट करना ही पड़ेगा। जब तक आप कंप्लीट नहीं करोगे आपको कमीशन नहीं मिलेगा, थर्टी परसेंट कमीशन आप नहीं ले पाओगे और ऐसे में आप विड्रॉल भी नहीं कर पाओगे और ये अमाउंट जो है फ्रीज कर दिया जाएगा। इस तरीके की बात करके वो लोग जो है बार बार आपसे पैसे इन्वेस्ट करवा लेते हैं और आपको विड्रॉल नहीं देते हैं। यही मैं आप लोगों को ऑलरेडी अपनी वीडियोस में बता चुका हूं दोस्तों कि बिल्कुल भी विश्वास मत कीजिए इन लोगों का, वरना आप अपने पैसे भाई इस तरीके से गंवाते चले जाओगे और लास्ट में आपको जो है साइबर क्राइम के ऑफिस का चक्कर लगाना पड़ेगा और शायद आपको आपके पैसे नहीं मिल पाए। इसलिए भाई इससे पहले ही सुधर जाइए, बिल्कुल भी इन चीज़ों में विश्वास मत कीजिए, बिल्कुल इन्वेस्ट मत कीजिए। ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुके हो तो अभी रुक जाओ, आगे इन्वेस्ट मत करो। ये मत सोचो कि नेक्स्ट टास्क कंप्लीट कर लूँगा पट से मुझे मेरे विड्रॉल मिल जाएंगे, बिल्कुल नहीं मिलने वाला है, आपका पैसा फंसता चला जाएगा। इसका लाइव प्रूफ आपको गूगल वगैरह पे आप सर्च कर लो, कंप्लेंट्स में देख लो, बहुत लोगों ने कंप्लेन किया हुआ है, उनके साथ ऐसा हो रहा है। मेरे पास तो डीएम में इतने लोगों के मैसेज पड़े हुए रहते हैं Instagram पर कि भाई उनके किसी के तीन लाख, किसी के दस लाख ऐसे ऐसे गए हुए हैं भाई, यही यही एक सोच के साथ कि भाई अब नेक्स्ट टास्क कंप्लीट करूँगा बस मिल जाएगा, नेक्स्ट टास्क कंप्लीट करूँगा बस विड्रॉल मिल जाएगा, लेकिन होने वाला ऐसा कुछ भी नहीं है। सो बिल्कुल भी इन्वेस्ट मत करना। ऑलरेडी स्कैम चल रहा है तो साइबर क्राइम में कंप्लेन कर दो और देखो क्या होता है। इसके अलावा और कोई ऑप्शन फ़िलहाल तो नहीं है। जिस ऐप से आप पेमेंट कर रहे हो उस ऐप के कस्टमर केयर से भी बात कर लेना, उनको बोलना कि भाई हमने जो है इस, इस तरीके के ऐप में अपने पैसे लगा दिए हैं और अब जो है मुझे मेरे पैसे रिवर्स ट्रांजैक्शन करवाना है, मुझे जो भी मैंने पैसे सेंड किया है उस अमाउंट को रिवर्स करवाना है। एक्चुअली मैंने जो एक स्कैमर के अकाउंट में पैसे वगैरह भेज दिया है जिस वजह से मेरे साथ फ्रॉड हो गया है और मैं चाहता हूँ कि मुझे मेरे पैसे वापस मिल जाए। तो दोस्तों मे भी ऐसा हो सकता है कि भाई आपकी हेल्प जो है पेमेंट्स ऐप जो है कर दे और आपका पैसा जो भी ट्रांजैक्शन अमाउंट है उसको रिवर्स करवा दिया जाए। अदरवाइज़ कोई और ऑप्शन नहीं है। आप उस बंदे का घर नहीं जानते हो, एड्रेस नहीं जानते हो, ऑफिस वगैरह उसका कहाँ है, क्या है, क्या नहीं है, कुछ नहीं जानते हो और ऐसे में आप कुछ नहीं कर सकते हो। दो ही ऑप्शन है, एक पेमेंट ऐप्स के कस्टमर केयर से बात करके ट्राई कर लो कि भाई आपको जो है लास्ट ट्रांजैक्शन जो भी आपने किया है वो अमाउंट अगर रिवर्स हो जाता है चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर, जितना जल्दी हो सके उतने जल्दी आप कंप्लेन करके चेक कर लो, अगर मिल पाए तो अच्छी बात, वरना साइबर क्राइम में बात कर लो भाई। और अगर इन दोनों तरीके से नहीं मिल पाएगा तो बिल्कुल भी कहीं से कोई उपाय नहीं है। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट awareness video में। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। सच थोड़ा करवा होता है, बाकी रियलिटी यही है। और आपके साथ कोई भी लोन ऐप में या कोई भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर किसी भी तरीके का स्कैम हुआ है उसकी जानकारी को आप मुझ तक पहुँचा सकते हैं। मेरा Instagram आईडी और Gmail आईडी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। मिलिए मुझसे, वहाँ बात कीजिए, मेरे साथ शेयर कीजिए अपने साथ हुए किसी भी स्कैम को। और अगर चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल पर प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा।